हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सभी का। My name is Aqib Ali and मैं आज आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल gv witmover पे। तो गाइज़ आज मैं कोई लेक्चर लेने नहीं आया हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, कुछ केमिस्ट्री वेमिस्ट्री कुछ नहीं पढ़ेंगे आज हम। आज बेसिकली मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने आया हूँ जो कि अभी अभी लेटेस्ट notification निकली है S S C G D के बारे में, ठीक है फ्रेंड्स। जी डी क्या होती है? जनरल ड्यूटी वाली पोस्ट जो होती है ना, कॉन्स्टेबल्स, गनमैन वगैरह की, इनकी पोस्ट निकली है। काफ़ी ज़्यादा अमाउंट निकला है इनका एसएससी के थ्रू, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऑलमोस्ट फिफ्टी फोर थाउजेंड कुछ करके ये हमारी पोस्ट है, ठीक है, चौवन हज़ार के आसपास ये पोस्ट निकली है, ठीक है गाइज। गाइज इसके अंदर जो सैलरी वगैरह आपको कोई सेलेक्ट हो जाए इस एग्जाम के बाद, तो उसके बाद जो सैलरी उसको मिलेगी, उसका जो बेसिक पे होगा वो पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार तक का होगा, ठीक है गाइज। एंड ग्रेड पे उसकी अराउंड दो हज़ार के आसपास होगी, ठीक है फ्रेंड्स। ये रफ एस्टिमेट दे रहा हूँ, इस जॉब के प्रोफाइल के बारे में बताता हूँ। बाकी आगे हम जो अब डिस्कस करने वाले हैं कि फॉर्म कैसे भरना है, ठीक है, और कब भरना है, चालान वगैरह एटसेट्रा, इसके अंदर एग्जाम कैसा होगा, पैटर्न वगैरह सब डिस्कस करेंगे, उससे उससे रिलेटेड कहाँ से पढ़ना है, ये सब कुछ हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो करते हैं अब अपना स्टार्ट। तो गाइज़ हमारा ये जो एसएससी है, ठीक है, इन्होंने twenty first July two thousand eighteen को हमारी एक ये notification निकाली थी, किससे related, S S C G D constable से रिलेटेड, ठीक है गाइज़। तो इक्कीस जुलाई को ये notification आई थी। तो गाइज़ आपको जो भी इससे रिलेटेड कोई भी जो भी आपको वेबसाइट रेफर करनी है तो गाइज़ वो ये है S S C dot N I C dot in, ठीक है गाइज़। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर ही आपका फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फॉर्म कौन कौन भर सकता है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, ठीक है गाइस। एलिजिबिलिटी ये है, तो क्वालिफिकेशन पहले आती है आपके पास। क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, candidates must have passed tenth class और इक्विवेलेंट, ठीक है गाइस। दसवीं पास होना चाहिए बेसिकली, और उसके इक्विवेलेंट बोर्ड, कोई भी स्टेट बोर्ड का दसवीं पास होएगा और उसके बाद उसकी मार्कशीट होगी टेंथ क्लास की। तो गाइस वो ये फॉर्म फिल कर सकता है, उसको सबमिट कर सकता है, ठीक है गाइस। सारा प्रोसीजर ऑनलाइन रहेगा, इस वेबसाइट पर जाओगे S S C dot N I C dot in पे जाओगे, सारा भरोगे अपना अपनी डिटेल्स वगैरह सब कुछ आपका इजीली वो प्रोसेस होएगा। मगर कब से होगा, वो होगा चौबीस जुलाई दो हज़ार अट्ठारह से, ठीक है गाइस। बीच में उन्होंने बोला था कि इक्कीस जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा, बट इनके सर्वर्स क्रैश हो गए थे, तो तभी अब ये नई website S S C dot N I C dot in पर चौबीस जुलाई से काम होगा। ये नोटिस आज ही आया बाईस जुलाई को, ठीक है गाइस। तो एज लिमिट इसमें इस पेपर की क्या है, अट्ठारह से लेकर तेईस साल की उम्र तक, ठीक है फ्रेंड्स। जो भी अट्ठारह से तेईस के बीच में है वो ये फॉर्म भर सकता है, ठीक है गाइस। तो काफ़ी ज़्यादा पोस्ट हैं इसके अंदर, ठीक है, आगे बताएंगे आपको। लास्ट डेट ऑफ सबमिशन क्या है गाइस, एक महीने का टाइम दिया गया आपको, twenty fourth August two thousand eighteen till five P M, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये पेपर है जीडी का, ये बताया मैंने आपको थोड़ा इसके बारे में कि कब भरना है और कब तक इसकी वो डेट्स खुली रहेंगी, ठीक है फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं। तो गाइज़ जब आप फॉर्म भर रहे होंगे, ठीक है, आप S S C dot N I C dot in पर जाओगे, वो बेसिकली आपका नाम वगैरह लॉगिन वगैरह करवाएगा आपसे, और उसके बाद जब आप फॉर्म भरने जाओगे तो आपको डॉक्यूमेंट्स की क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी। तो गाइज़ अगर आपने ग्रेजुएशन करी है तो वो ग्रेजुएशन के मांग लेगा, डिप्लोमा के मांग सकता है, और जिसने टेंथ किया हुआ है तो वो टेंथ की क्लास मार्कशीट, ठीक है गाइज़। एलिजिबिलिटी पहले ही बता चुका हूँ कि टेंथ पास भी एग्जाम दे सकता है, ठीक है गाइज़। तो जिसके पास अभी नौकरी नहीं है एंड उसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो उसके लिए ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, ठीक है गाइज़। और उसको लगता है कि उसका और कोई एग्ज़ाम अभी उसकी इतनी अच्छी तैयारी नहीं है तो ये तो इसका एग्ज़ाम रिलेटिवली बाकी एग्ज़ाम से सिंपल भी आएगा, तो वो इसकी तैयारी कर सकता है। गाइज़ इसकी जो एग्ज़ाम डेट ऑफ एग्ज़ाम है वो अभी इन्होंने अनाउंस नहीं करी गई है, ठीक है, उससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो आगे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड को ही पढ़ते हैं। दूसरा, आपके पास एक एक्टिव एक मोबाइल नंबर होना चाहिए और एक ईमेल एड्रेस, ठीक है गाइज़। एक ईमेल एड्रेस और एक कोई मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए जिसके थ्रू आप रजिस्टर कर सको, जिस पर मैसेजेस आएंगे आपके पास, ठीक है गाइस। उसके बाद जो आप फोटोग्राफ अपलोड करोगे ना, ठीक ठीक है गाइस, उसका साइज़ चार से लेकर बारह के बी तक हो, होना चाहिए। ये हो जाता है, एडजस्ट हो जाता है, ठीक है, आपको पता ही होगा। उसमें एम एस पेंट वगैरह पे जाओगे कहीं पर भी ये रिसाइज कर देते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद सिग्नेचर का जो आपका स्कैन सिग्नेचर होगा, ये भी ऑनलाइन ही जाएगा सिग्नेचर, ठीक है गाइस, उसका साइज़ बारह के बी का होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। ये तो था डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन मिली वो बताइए इस एग्जाम से रिलेटेड। उसके बाद गाइस वैकेंसीज टोटल कितनी है इसके अंदर, वो है fifty four thousand nine hundred and fifty three, ठीक है गाइस, चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन ये इतनी पोस्ट निकली है, ठीक है guys. B S F, C I S F वगैरह, असम राइफल्स वगैरह के लिए कांस्टेबल्स और गनमैन वगैरह की ये पोस्ट है, ठीक है गाइस। अब बात बात आ जाती है कि एप्लीकेशन फ़ीस, फ़ीस कैसे भरनी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो गाइज़ जो तो फीमेल है हमारी, female S C S T हो गए और एक्स सर्विसमैन, कोई भी गवर्नमेंट के एक्स सर्विसमैन हो गए, उनके लिए पेपर फ्री है, उनके लिए कोई फीस नहीं देनी। बाकी जो बच गई जनरल कैटेगरी गाइज़, उसके लिए ये इसकी फ़ीस जो होगी वो है सौ रुपये, ठीक है फ्रेंड्स। अब फ़ीस भरनी कैसे है, fees can be paid through S B I challan, ठीक है गाइज। आप एस बी आई का चलान बनवा के भी ये फ़ीस पे कर सकते हो, नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड, किसी भी बैंक का यूज़ हो जाएगा, ऑनलाइन पेमेंट होगा सब कुछ, ठीक है फ्रेंड्स। अब गाइज जो चलान का सीन है, जो चलान के थ्रू करवाएंगे, ठीक है गाइज, तो वो मेक श्योर करें कि चौबीस अगस्त दो हज़ार अट्ठारह के पाँच बजे से पहले पहले वो अपना चालान बनवा के रखें, ठीक है गाइस, बनवा के भी रखें और सबमिट करवा सकें तो वो भी और भी बेटर रहेगा, ठीक है गाइस, उसको बनवा के रखें। और जो पेमेंट है चालान की वो अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार अट्ठारह तक रहेगी। तो ध्यान रखना कि चालान चौबीस अगस्त से पहले बना होना चाहिए किसी भी एस बी आई बैंक में, ठीक है, बैंक के टाइमिंग्स के दौरान ही आपका वो चालान बना होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में।
आगे बढ़ते हैं, ठीक है गाइस। इस एग्जाम के थ्रू पोस्ट कौन सी मिलेगी? कांस्टेबल की पोस्ट मिलेगी। कहाँ कहाँ पे? B S F, C I S F, C R P F, ठीक है गाइस। और राइफलमैन की पोस्ट मिलेगी असम राइफल्स में, ठीक है गाइस। ये तो हो गया पोस्ट के बारे में। अब बात करते हैं मेन कि एग्जाम कैसे का आएगा, स्ट्रक्चर क्या है एग्जामिनेशन का, ठीक है गाइस। एग्जामिनेशन कैसा होगा? तो गाइस ये जो एग्जामिनेशन होगा ना, इसके चार लेवल्स होंगे, एक तरीके से चार प्रोसेस का ये एग्जामिनेशन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो क्या होगा, पहला जो एग्जामिनेशन होगा आपका गाइस वो होगा कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है गाइस। सौ नंबर का पेपर होगा, ठीक है गाइस। नब्बे मिनट मिलेंगे उसमें आपको। तो सब्जेक्ट क्या आ जाते हैं इसमें आपके? जी के, रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश या फिर हिंदी, ठीक है गाइस। अगर आप लोग नए हो तो हमारे चैनल gv witmover को सब्सक्राइब करो और साथ ही के साथ आप लोग वहाँ पर उसको बेल आइकन को भी दबाना ताकि सारी वीडियोस आप तक पहुँचे। तो गाइज़ एक और चीज़ बताना चाहूँगा, प्लेलिस्ट को ज़रूर सर्च कीजिएगा, वहाँ पर आपको मैथ्स का सारा कंटेंट मिल जाएगा सी जी एल से रिलेटेड, ठीक है गाइज़। तो आप उसको ज़रूर करिएगा, ठीक है गाइज़। तो इसमें आपको बड़ा फ़ायदा मिलेगा, ठीक है, क्योंकि सी जी एल का लेवल बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है guys, as compare to G D. और बाकी आपको जी के के लिए वहाँ पर थोड़ी बहुत ही मैं अभी केमिस्ट्री और ज्योग्राफी डली है, ठीक है गाइस, आप लोग वो देख सकते हो, ठीक है। और आ, आने वाले टाइम पे आगे हम बाकी जी एस भी कवर करेंगे। इंग्लिश के लिए अभी हम आपको कह सकते हैं कि हमने S S C C G L tier three की कुछ चार तीन से चार वीडियोस डाली हुई है, उसमें एक ऐसे भी है, आप वो जाकर देख सकते हो, प्लेलिस्ट पर सब कुछ मिलेगा। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम और भी जो आगे वाले आने वाले टाइम पर जो कंटेंट आने वाला है, मैं और जीवी सर लेंगे और और भी टीचर्स आके लेंगे, ठीक है गाइस, आप तक पहुँचे, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये तो होगी ऐसे इसकी तैयारी होगी, ठीक है फ्रेंड्स। ये सब्जेक्ट्स बता दिए हैं आपको। उसके बाद आ जाता है इसमें मेन तो वही है ना कि आपकी जो जॉब है थोड़ी वो फिजिकल रिलेटेड ज़्यादा होगी, तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। तो गाइस इसमें क्या होगा कि आपकी रनिंग करवाएंगे, मेल की जो टेस्ट करेंगे वो होगी पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में, ठीक है guys. Five kilometre in twenty four minutes you have to cover it, ठीक है, आपको ये कवर करने पड़ेंगे। उसके बाद जो फीमेल होगी, फीमेल के लिए है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में, ठीक है गाइस, ये टारगेट रहेगा। जहाँ ये गाइस ये रिटन पेपर क्लियर हुआ, इसकी तैयारी के लिए आपको टाइम मिल जाएगा, रनिंग वनिंग आपकी एकदम सेट हो जाएगी, कोई चक्कर नहीं है इसका। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या चीज़ आती है हमारे पास, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। गाइस इसमें हाइट और चेस्ट वगैरह डिस्कस करते हैं। जो मेल की जो हाइट होगी गाइज उसमें जनरल ओ बी सी और एस सी के लिए सेम है, जो कि एक सौ सत्तर सेंटीमीटर में है ये हाइट, ठीक है गाइज। एस टी की अलग रखी हुई है यहाँ पर क्राइटेरिया एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ठीक है गाइज। फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन जो कि जनरल ओ बी सी और एस सी के लिए, बाकी एस टी के लिए है एक सौ पचास सेंटीमीटर, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद आ जाती है हमारे पास चेस्ट एक्सपेंशन, जो कि सिर्फ मेल के लिए है, और ये आपको चेस्ट साइज यहाँ पर दे रखा है कितना होना चाहिए जब आपसे वो एक्सपैंड करवाएंगे, अस्सी बटा पाँच उसके लिए जनरल ओ बी सी और एस सी के लिए, बाकी seventy six by five S T schedule tribes के लिए, ठीक है गाइज। यहाँ तक समझ आ गया होगा I hope आपको, ठीक है फ्रेंड्स। और वैसे भी चौबीस तक, चौबीस से स्टार्ट होगा ये काम ना, चौबीस जुलाई से आपकी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगी। तो गाइज लास्ट जो हमारी इसका जो प्रोसेस है वो है मेडिकल एग्जामिनेशन, ठीक है गाइस। मेडिकल एग्जामिनेशन में क्या है कि आपकी आईसाइट क्या है, कमज़ोर तो नहीं है, वो सारा कुछ चेक करेंगे। तो इसके अंदर यहाँ पर मैंने जो मुझे मिला वो मैंने लिख रखा है यहाँ पे, minimum distant vision should be six by six and six by nine of two eyes without wearing glasses. यानी कि जब आपका वो आई टेस्टिंग कर रहे होंगे ना गाइस, तो बिना सन ग्लासेस के होगा सारा कुछ, जो सॉरी बिना किसी स्पेक्स वगैरह के होगा। जो अगर आपको स्पेक्स लगी हुई है तो स्पेक्स उतारी जाएगी, तो उस हिसाब से ध्यान रखना कि आप सिक्स बाई सिक्स और ये सिक्स बाई नाइन वाला एलिजिबल हो कि नहीं हो, ठीक है गाइस, पहले ही ध्यान रखना इस चीज़ का। उसके बाद the candidate must not have knock knee, knock knee नहीं होनी चाहिए, यानी कि जो आपकी घुटने होते हैं ना थोड़े जुड़े से नहीं होने चाहिए जब आप खड़े होते हो, ठीक है गाइस। उसके बाद फ्लैट फुट नहीं होना चाहिए। फ्लैट फुट का मतलब होता है कि जो आपका पैर होता है ना, पैर वो पूरा लाइक ज़मीन पर जब टच करते हो तो बीच में थोड़ी सी स्पेस होनी चाहिए, ठीक है गाइस। फ्लैट फुट पे अगर किसी की नहीं, जो आपका फुट होता है थोड़ी सी ज़मीन और फुट के बीच में हल्की सी अगर आप देखोगे ना थोड़ी सी जगह होती है, बची होती है, जिसकी नहीं होती वो गाइस होता है वो फ्लैट फुट होता है, तो वो नहीं होना चाहिए। बाकी आपके पास आ जाता है वेरिकोस when. Varicose when का मतलब होता है बेसिकली कि लेग्स में, लातों में, ठीक है गाइस, जिनकी वो होती है जिसको कहते हैं ना नसें बाहर निकली पड़ी होती है ना, कुछ कुछ नसें दिख रही होती है गाइस, वो थोड़ा कमजोरी वगैरह दिखाता है, ठीक है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो डाइट वाइट लो अच्छे से, ठीक है गाइस, हेल्दी रहो, यही है। तो वो बेसिकली यहाँ पर ये वेरिकोस when में तो यही आ जाता है कि नसें बाहर नहीं आनी चाहिए। उसके बाद आ जाता है हमारे पास squint in eyes. Squint in eyes का मतलब होता है बेसिकली आंखें टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, जैसे कुछ होती है ना कहीं की थोड़ा सा कुछ डिफेक्ट वगैरह हो जाता है आइज़ में, थोड़ी कुछ तिरछी सी होती है, ठीक है गाइस, वो नहीं होनी चाहिए, एकदम सीधा देखने वाली आइज़ होनी चाहिए, आंखें होनी चाहिए, ठीक है गाइस। तो ये थी information basically G V witmover channel की तरफ से आप सबके लिए S S C G D के ऊपर, ठीक है गाइस। आप लोग डिसाइड करिएगा पेपर देना है नहीं देना है, ठीक है गाइस, अपने अपनी सिचुएशन के ऊपर, क्योंकि हर एक की सिचुएशन अलग है। तो गाइस बिल्कुल आप लोग देखना, क्योंकि पोस्ट बहुत ज़्यादा है आपके सामने मैंने बता चुका हूँ सारा कुछ, और भी रिलेटेड इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट notification पीडीएफ्स वगैरह होगी वो मैं अभी के अभी ये इसको अपने ग्रुप्स में सर्टिफिकेट हम लोग कर देंगे अभी, उसमें सर्कुलेट अपने ग्रुप्स में, एक Telegram में, Telegram को ज्वाइन कर देना और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Telegram का। उसके बाद व्हाट्सएप ग्रुप्स भी हैं कुछ, उधर भी सर्कुलेट हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो पीडीएफ्स आपको वहाँ पर अवेलेबल होगी। तो गाइस जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ करो और जाके खोजो चैनल की प्लेलिस्ट के अंदर क्या क्या यहाँ पर रखा हुआ है मटेरियल आपके लिए हमने बनाकर, ठीक है गाइस। ऑल the best, मिलते हैं अब नई सीरीज शुरू करेंगे, केमिस्ट्री तो आज खत्म हुई है, ठीक है फ्रेंड्स, ऑल the best.